नमस्कार मैं हूँ ममता तिवारी और मॉर्निंग प्राइम टाइम के सबसे पसंदीदा शो स्पेशल रेपोर्ट में आपका स्वागत है आज आपको बताएंगे इरान और इसराइल यूद से जुड़ी हर अपडेट के बारे में तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमानू युद तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्धा भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोच अब दावा किया जा करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस एरान के साथ युद्ध में कूद पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इसरेल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर एजराय, अमेरिका, ब्रिट और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फ्यमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिटे और इसरेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइलें, धून और लड़ाकू जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे. राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है. वश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी. अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नैटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है? क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है? ज़रा देखिए, क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है? दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है. इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है. इरान योकरेन युद में रूस को हजारों आपनाती ड्रों शाहिद 136 वहां से 10 जैसे ड्रों दे रहा है जिसके जर्ये रूस योकरेन को जंग में रौंद चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रौकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इस्रेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और रूम से हमला किया है बरादरान और दूस्तान मान दर मनतके के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मा दर दिफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इरान के साथ मुस्लिम वाल इस्रेल के साथ नाटू इस्रेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस समेथ तमाम पश्यमी और नैटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वाल के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गड़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया Times of Israel ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसरेल की और जाने वाले दर्जनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइलें तबाह हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब पांच घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम तीन बैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है। इसरेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99-30 ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है। दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइलें एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइलें तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइलें दागी गई, जेने तबाग करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के 99 एर बेस में गिर गई थी इस्राइली सेना ने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कोल मיל AKER, IRAN के तीन सोबीस ड्रून और मיסाइलें ताबा हुई हमार्गा खोत अड़ी फिंट पयंगारे धिर्ण कानल हमार्गा थो अदाइमा, हम्मार्गा है, हम्मार्गा थाहन कि त dużंद्ज, प्हुंज कि प्कुड़ में, फिरन इरान ने दिखाया ट्रेलर युद तो अभी बाकी है पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्चिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूत पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पीम बेनियमिन नेतन्याहू फाइटर जेट F-15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतन्याहू भले ही इरान को तबाही की धम्तियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत ख़दरनाक है जरा देखिए इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिए कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बेलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच यह मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर रहमला कर सकती है तो वहीं कहीबर मिसाइल की मारफशमताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज का सेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलो मीटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो नुकलियर पावर से लैस है इसकी रेंज 3000 किलो मीटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तरकीबाद कीजाय तो ऐरान अधिगाती ब्रॉन का सबसे बड़ा नर्माता है ऐरान के पास मोहाज़ 10 नाम का धातक ब्रॉन भी है जसकी रेन, 2,000 किलो मीटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का ब्सकूर्टक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नגד इसराईल वशिगरा योतर मे-300 इयोमी मसूगीं शोनीं अईयुम ऐरानी पगश अता अलियोनות अवीरित वाटिकनोलोगी शल चाल बशिलोव कौलिट्सिया लोगमत चजका शियाखद इर्टो एत रुबाम हमकरिया शल ऐयुमीं अब ऐसे हालात मेगर ऐरान रुस के साथ सीधे जंग मे पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इस्रेल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इस्रेल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रुस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पूरा तो अभी एरान के हमले के कुछी गंटे गुजरे हैं और उधर इसराइल ने इंतकाम लेना शुरू कर दिया है IDF यानी इसराइल डिफेंस फोर्स ने लेबनान में इस बुल्ला के अतियारत डीपो को बारूदी दमाके से नेस्ता नाबूत कर दिया है इसराइल ने पूरी फोर्स के साथ एरान और उसका साथ दिले दुश्मनों को सबक सिखाने का एलान भी किया है और इसराइल के रख्षा मंत्री ने अपने बहुत बड़े बयान में कहा है कि मामला अभी खतम नहीं हुआ है देखे रेपोर्ट 48 गंटे यही डेड्लाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 गंटे बाद इसराइल ने ऑपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है क्योंकि रेडी हो गई मिसाइल 48 गंटे में बदला लेगा इसराइल तेहरान में जैरीकों का धमाका इरान का बचना ना मुमकिन मोसाद का ओपरेशन घर में गुस कर बदला 48 गंटे बाद खाड़ी में एट्मी यलकार इरान ने बारूदी ट्रेलर दिखाया है इसराइल इंतकाम की पूरी पिक्चर के लिए तयार है इरान ने ड्रोन और मिसाइल की पावर दिखाई है इसराइल एर पावर का मोस्ट शौकिंग शो दिखाएगा इरान ने इसराइल पर हमले की हिमाकत दिखाई है इसरेल इंतकाम का इतिहास दोहराएगा ये युद्ध अब किसी के रोके नहीं रोक सकता ये बारूदी विद्भन्स अब किसी के टाले नहीं टल सकता क्योंकि ये युद्ध इसरेल के वजूद का है क्योंकि ये युद्ध एक ऐसे मुल्क के खिलाफ है जिसे इसरेल का इस दुनिया में होना ही बरदाश्ट नहीं सही समझ रहे हैं इरान को इस धर्ती पर इसरेल की मौझूद की खटकती है इसलिए ये जंग आर पार के मोर तक जाए की इसरेल इसके लिए तयार बैठा था मौका इरान ने दे दिया है तीन सो विस फोटक हथियारों से हमला कर इरान ने इसरेल को युट के मैदान में बुलाया है दुनिया जानती है कि जब भी इसरेल जंग शुरू करता है तो खत्म अपनी शर्तों पर करता है इसरेल क्या क्या करने जा रहा है तेरान में टेरर क्यों है इरान इस्रेल तक्राव की लास्ट स्टेज क्या होगे इसकी अटकलों ने दुनिया भर को थर्रा दिया है इस्रेल के हथियारों की काट किसी के पास नहीं है इस्रेल जैसे सोलजर बहुत कम सेनाओं के पास है इस्रेल के सबसे खुखार और शातिर खोफिया कमांडो मुसाद भी जंग के लिए तयार है इसरेल फुल पोर्स में अटाक मोड में आने वाला है इरान के पास डेडलाइन भी महद 48 घंटे की है इस टाइम लाइन के बाद क्या हो सकता है इसे समझना है तो पहले ये जानिये कि इसरेल के लिए इरान को निशाना बनाना कोई आसान काम नहीं युद्ध तक नी का होगा लंबी दूरी तक मार करने वाले हत्यारों की टकर होगी युद्ध के नतीजे आस्मानी लड़ा के ही तै करेंगे दुनिया का सबसे खादक जंगी जट माना जाने वाला ये मेड इन अमेरिका F-35 इसरेल के पास है F-35 स्टेल्थ फाइजर के खासियतें देखिए F-35 2000 किलोमेटर प्रति घंटी के रफदार के साथ उडान भर सकता है F-35 वाटिकल टेक ओफ लैंडिंग में सक्षम F-35 कोई भी रेडार इसे नहीं पकड़ सकता F-35 किसी भी मौसम में उडान भर सकता है F-35 जमीन हवा में टा F-35 का बेड़ा इरानी तबाही का सबब बन सकता है वहीं इरान जिस मिसाइल पावर की धोश जमाता है उसके मामले में इस्रेल भारी पड़ता है इस्रेल की एक मिसाइल ही इरान में खूनी को अराम मचा सकती है नाम है जेरीको मिसाइल इस्रेल ने इस मिसाइल पर 1960 के दशक में काम शुरू कर दिया था मिसाइल का नाम वेस्ट बैंक में मौजूद बाइबिल शहर के नाम पर रखा गया था जेरीको बैलेस्टिक मिसाइल शुरू में फ्रांसीसी एरोस्पेस कमपनी दसॉल्ट की सहयोग से बन रही थी बाद में इस्रेल ने इसे अपने दम पर तयार किया मौजूदा समय में जेरीको बैलेस्टिक मिसाइल के तीन सिस्टम इस्रेल के पास है इसकी क्षम्धा 48,100 से 65,100 किलो मिटर तक है पूरा इरान इस्रेल की एक मिसाइल की जट में है यानि ट्रिगर तेल अवीब में दबेगा और बारूदी जलचला इरान में उठेगा अपनी धर्ती से इरान को दहलाने तक ही इस्रेल नहीं रुकेगा इरान में घुस कर भी इस्रेल सैन ने ओपरीशन को अंजाम देगा हलाकि इसका स्टाइल अलग हो सकता है जैसे कि इसरेल ने ओपरेशन उपीरा चला कर इराग के परमाणू रियक्टर पर हवाई हमला कर उसे पूरी तरह से तबाह कर दिया है इराग के ओसी राग परमाणू रियक्टर खत्म करने के लिए इसरेल ने F-16 जेत उड़ाये थे ऐसी इसरेल के सबसे घातक लड़ाके हैं मुसाद एजेंट जिनका दुनिया भर में डंका बचता है मुसाद एजेंट्स ने ये ओपरेशन अन्जाम दिया था मुसाद एजेंट के ओपरेशन से इरान किस कदर खौफ खाता है इसकी एक मिसाल 2018 में भी देखी थी जब तेहरान में घुसकर मुसाद एजेंट ने 32 अलमारियों में छिपा कर रखे गए इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम के डॉक्युमेंट हासिल कर लिये थे इरान के इतिहास में इसे अब तक का सबसे बड़ा जटका माना जाता है मुसाद एजेंट अपने दुश्मन के खात्मे तक उसका पीछा करते हैं दुश्मन को तब तक मारते हैं जब तक वो दम नहीं तोर देता वार फ्रंट पर मुसाद एजेंट इरान के लिए सबसे बड़ी चुनौती बनने जा रही है इसके साथ दूनों देशों में फुल फ्लेश्ट वार की नौबत आने पर कई और फर्क साफ़ जैसे इरान के पास भले ही पूरे मिडल इस्ट में सबसे बड़ी सेना है और एर बैटल के तमाम हथियार डेबलब कर लिये गए हैं लेकिन इस्रेल के मुकाबले उसके सेन एक ट्रेंड नहीं है इरानी सेना की जो सबसे बड़ी कमजोरी है वो उनकी एर फोर्स है इरान की एर फोर्स इस्रेल के मुकाबले कहीं नहीं ठहर दी इरान की ज्यादत तर एरक्राफ्ट 1941 से 1989 के बीच के हैं कई विमान तो अब ढंक से चलते भी नहीं क्योंकि उनके स्पेर पार्ट्स ही नहीं मिलते इरान ने आखरी बार 1990 के दशक में रूस से कुछ एरक्राफ्ट खरीदे थे लेकिन वो भी पूरी तरह operational नहीं है इसी तरह इरान के टैंक से लेकर बक्तरबंद गाड़ियां भी बहुत पुरानी हो चुकी है Modern Warfare में टेक्नलोजी का सबसे बड़ा रोल है इसरेल इस मामले में इरान से कोसों आगे है इरान के पास भले ही नंबर हो लेकिन टेक्नलोजी और इंटेलिजन्स के फ्रंट पर इसरेल दुनिया में सबसे आगे है लेकिन इरान को बेहद कमजूर समझना भी इसरेल की बड़ी भूल साबित हो सकती है इसलिए पश्यमी देश खास कर अमेरिका और इसरेल इन्हें कभी खत्म नहीं कर पाए हाना कि पश्यमी देशों ने इरान पर बहुत कड़े प्रतिबंध लगा रखे है इसी वज़े से इरान टैंक और फाइटर जेट को डेबलप करने में खास सफल नहीं हो पाया लेकिन इरान की मेसाइल पावर बेजोड है लेकिन इसरेल जब किसी दुश्मन पर अटैक करता है तो हर हथियार का इस्तिमाल करता है हर हथियार मतलब हर हथियार मुम्किन है कि एरान से आर पार की नौबत आये तो इसरेल एटमी हथियारों के धमाके भी शुरू कर दे क्योंकि एरान से युद में जीत पारंपरिक हथियारों के दम से हासिल होती नहीं दिख रही कटर दुश्मन दोनों मुलक आखरी सांस तक जंग जीतने की कोशिच करेंगे ऐसे में किसी भी वक्त परमारू हथियारों के बटन दब सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो ये विश्व युद का आगाज होगा क्योंकि एक तरफ मुस्लिम वॉल्ड की ताकत है तो दूसरी तरफ नैटो जैसे संगठन का पावर है जाहिर है नियोकलियर युद के खत्रे को अब टाला नहीं जा सकता क्योंकि इस्रैल इंतकाम लेने के लिए कोख्यात है इस्रैल जब भी बदला लेता है तो एक नया इतिहास रचता है चोड़ ये वक्त एक छोड़े सब्रेका है फोरान हाजर होते है इस वक्त इस्रैल ने एरान के हर बड़े मिलिटरी वेस को अपने टार्गेट पर लखा हुआ है और उसने अटाक के लिए अपनी टाइगर फोर्स भी तैनात कर दी है और तैयार करती है अब फैसला है नितने अनाहू को देना है और इस्रैल को अपने किस हत्यार पर सबसे ज़्यादा भरोसा है ये जानकर एरान भी हैरान है देखे रपो पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इस्रैल जवाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद्ध वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम दिये जा रहे हैं ये है इरान, इस्रैल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अपरेल के महीने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या अपरेल के महीने में इरान और इस्रैल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर चेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली दिमा जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादक फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीक में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे वड़े खास्यत है F-35 के अधित्व रफ्तार करीब 2000 किलोमेटर प्रति घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार इसे ट्रैक कर पाते है यही वज़े है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इसरेल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रगता है इस विमान को रोपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन और चलिए इस बुलिटर में फराल के लिए बस इतना ही बाकिया ने खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ नमस्कार